तो आज है 31 तारीक और दोपहर के बच गये हैं 12 और अब मैं जा रहा हूं यहां का जो सेंट्रल रिल्बे स्टेशन है वियाना सेंट्रल रिल्बे स्टेशन है कि मुझे यहां से जैमनी जाना है तो मेंगे ट्रेंज हुआ है एक बज़े की हैं तो यहां से मुझे स्टेशन पहुचके में फार्द रस्मिन लेंगे तो फिलाल मुझे अभी निकलने बढ़ेंगे ताकि मैं टाइम भी पहुच सेकों और टिकट ले सकें तो मिलते हैं आप तो रिल्बे स्टेशन के एक दो प्याना का सेंट्रल रिल्बे स्टेशन है वहां और टिकट ले लिया है टिकट 200 यूरो की पड़ी है काफे कॉसली है और जो यहां से बर्लिन की जर्मनी है जर्नी है वह 9 घंटे की है कि फाइनली सब कुछ हो गया अभी मेरे पास टाइम है थोड़ा सा वॉक कर रहा हूं है सून भी ट्रैवलिंग टू बर्लिंग तो लेट सी यह सफर कैसा होता है और क्या कुछ देखने को मिलता है रास्ते में पिलाल यह रेल्वे स्टेशन है काफी खुब सूरत है और अच्छे तरह से इन्होंने वेल डिजान वेल मैनेज कर रखा है तो पर क्लीन कर रहे हैं सार अच्छी बात कि अगर आपको समझने आ रहा है तो आप इहां के लोग मुस्ट प्रबूली जाए तर इंगलिज बोलते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आपको उत्पूछ नहां कोई जानना है तो और उससे वी अच्छी बात कि जो आपकी स्टेशन प्रे और प्रॉपर चेकिंग होती है तो आप डाव टिकट ट्रेवलिंग तो बिल्कुल ही मत करें तो दो यूरो लगते हैं आपको सिर्फ एक दिन के आप दो यूरो का एक टिकेट लें आप पूरे एक गिन आपने डिन ट्रेवल कर रहे हैं मेट्रो ट्रैम हो याफ बास हो तो तो चलते हैं प्लेटफॉम पे देखते हैं कब आती है हमारी थेन आउट कब लेके जाती है तो मेरी थेन है वह इंदा सिटी एक्सप्रेस है और वह प्लेटफॉम पे आ चुकी है तो फाइनली वियना को बाइब बोलने का टाइम आ गया है आउस्ट्रिया को बाइब बोलने का टाइम आगे है 6a or 6b काफी इंट्रेस्टिंग स्टे रहा है और काफी अच्छा एक्सपिरियेंस रहा है वियना आउस्ट्रिया का वर्थ तो विजित है नाव इस ताइम तो से गुडबाय तो इस ब्यूतिफुल कांट्री बस इसे एक्स्प्लोर करने के लिए आपके बास जूरो होने चाहिए अधरवाइस आप फ्यूरो हो जाओगे इदर से आरो है क्समा स्थाव जढा क्ने क्या हुआ उट्साओ एंधना आप बाई सीख्ज में बहुत ही कमफोटेबल है और खाली ही कि ज स्बस्पचराद कीजल स्साइयों ने nettया ही झाल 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 गई है जैंगी कि आप देख सकते होिए इस ट्रेन में नहीं मुझी ट्रेन में होना चाहिए था तो कुछ दिस आ गया थे जिसकी वेशे मुझे उतरना पड़ा अब यहां से मुझे डारेक्ट बर्लीन ना जाकि यहां से फ्रैंक फॉर्ट जाना पड़ेगा फ्रैं अभी फिलाली स्प्लेटफॉम पर मैं हूँ और मेरा बैग और यह अंजान जगा है इस चेहगा का नाम है पसाओ पसाओ एच बीए पसाओ तो अभी शाम के बच गए है पांग फ्रैंक्फर्ट की लिए ट्रेन आ गई है मेरी प्रेटफॉम पखड़ी है अब निकलता हूँ म इसे बाले की लेट हो जाएं तो यहां का वाश्रूम जो है ना तो बागे ही नीटन क्लीन है थोड़े ही दियर में हम फ्रैंकपर्ट पहुचने माले हैं तो फ्रैंकपर्ट पहुच गया अब यहां से कि बर्लीन के लिए निकलना है तो देखते हैं त्रेन कहां से मिलेगी यहां कि यहां से बर्लीन के लिए एक चीज मुझे यहां की ट्रेनों की ट्रेन का जो सिस्था में जो जर्मिनी की ट्रेन है अच्छी लगी वो यह है कि यह ओन टाइम पर होती है और इनकी स्पीड जो है मिनिमाम 1.20 होती है और ऐसा फील आता कि हम बुलेट ट्रेन में बेटे हैं तो अभी मसा आता है पहुंच गया और यहां की ट्रेन की सबसे अच्छी जो खास बात है ना यह ओन टाइम होती है ना तो एक मिनिट इदर ना तो एक मिनिट उदर तो सबसे अच्छी बात यह से आपको जाना वहां पर आराम से जा सकते हो पूरा अप्रिक्शन साथ वहां पहुंचोगे ओन कोब कराष्से हा ना यहां खूराम से सबस्टी के पहे दोसा यहां अpetto।